नमस्कार, कैपिटल टीवी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, नए संसद भवन को लेकर विपक्ष को करारा झटका सुप्रीम कोर्ट से लगा है। सुप्रीम कोर्ट ने संसद भवन के खिलाफ दायर याचिका को खारिज कर दिया। साथ ही याचिकाकर्ता को सुप्रीम कोर्ट ने जमकर फटकार भी लगाई है। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज़ रूम से जुड़े हुए हैं कैपिटल टीवी के editor in chief doctor Manish Kumar. क्या कुछ हुआ आज सुप्रीम कोर्ट में?
सुप्रीम कोर्ट में वही हुआ जो कल हम लोग लगातार कह रहे थे कि ये लोग जो सुप्रीम कोर्ट गए हैं, पांच मिनट में इसे डस्टबिन में डाल दिया जाएगा, क्योंकि इस तरह की बकवास विपक्ष करने की जो कोशिश कर रहा है, कानून के हिसाब से वो कहीं स्टैंड करता ही नहीं है। और ना ही सिर्फ इस पिटीशन को डिसमिस किया गया, जज साहब ने कहा कि तुम शुक्र मनाओ कि तुम्हारे ऊपर जुर्माना नहीं लगा रहे हैं। ये वही व्यक्ति है, ये पिटिशनर वही है जो एक बार सुप्रीम कोर्ट में चला गया था ये कहने के लिए कि ईवीएम के ऊपर बैन लग देना, लगा देना चाहिए। उस वक्त दस हजार रुपये का फाइन भी लगा था और इसको डांट भी पड़ी थी। आज फिर डांट खा करके इसने बहुत एक शैतानी करने की भी कोशिश की, उसको भी मैं बताऊंगा आपको। लेकिन ये डांट सिर्फ याचिकाकर्ता को नहीं, ये झटका सिर्फ याचिकाकर्ता को नहीं, बल्कि वो तमाम विपक्ष के लीडर्स, ये कांग्रेस पार्टी के लोग, ये आम आदमी पार्टी के लोग, ये तमाम लोग जो इस नई संसद के inauguration के ऊपर सवाल खड़े कर रहे हैं कि राष्ट्रपति मुर्मू क्यों नहीं आई, क्यों नहीं आई। पिटीशन में क्या कहा गया? तो पिटीशन में वही बातें कही गई जो तीन दिन से ये विपक्ष वाले उछाल रहे थे। क्या कहा गया? ये मिस्टर सी आर जया सुकीन नाम है इनका, है ना। इन्होंने क्या कहा अपने पिटीशन में? The statement issued by Lok Sabha Secretariat on May eighteenth and the invites issued by Secretary General of Lok Sabha for the inaugural function of the new building are in violation of Indian Constitution. कहा भाई इलीगल है। कोर्ट ने कहा बकवास बंद करना बंद करो। तो कौन हो तुम? What is your locus standi? तुम किसी चीज को कैसे कह दोगे? तो क्या दलील दिया इसने? That the president is the first citizen of India, this regard and head of the institution of parliament, that all important decisions regarding the country are taken in the name of Indian president. The parliament consisting of president and the two houses, Rajya Sabha, Lok Sabha, holds the supreme legislative authority in India, and the president possesses the authority to summon and prorogue parliament or dissolve the Lok Sabha.
ठीक बात है, यही कह रहे थे ना ज्ञानी लोग टीवी पे आके, ये कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता ये लोग संविधान समझा रहे थे, ये डेमोक्रेसी के का मतलब बता रहे थे, यही कह रहे थे ना कि भाई देखिए parliament consist of president, president सबसे सुप्रीम है और उनको इस कार्यक्रम से अलग नहीं रखा जा सकता। क्या हुआ भाई? जहां आप पॉलिटिकल ब्राउनी पॉइंट लेना है ये पत्रकारों के बीच टीवी के डिबेट में, वहां तो आप बकवास कर लिए। मैं बार-बार कहता हूं, इन नेताओं की सुप्रीम कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर जरा सा भी नहीं चलती। क्यों? क्योंकि ये पब्लिक को बेवकूफ बनाने के लिए अलग-अलग तरह के कुतर्क देते हैं, अलग-अलग तरह की बातें करते हैं, लेकिन जब संविधान से इनका सामना होता है, जब सुप्रीम कोर्ट में जज साहब के सामने इनका प्रस्तुत होना होता है, इनकी सारी हवा हवाई जो है निकल जाती है। कोर्ट ने क्या कहा? कोर्ट ने साफ-साफ कहा कि ये हम इंटरटेन ही नहीं करेंगे, ये बेकार की बातें हैं, इसको हटाओ। तो इसने ये कहा कि my lord give me अगर आप इसको डिसमिस कर रहे हैं तो मुझे कम से कम विड्रॉ करने का मौका दीजिए कि so that I withdraw my plea. तो जज साहब ने हड़काया, डांटा भी, कहा कि भाई इतने देर से तुम कुतर्क दे रहे हो और जब तुम्हारी कोई बात नहीं चल रही है तो तुम अब पिटीशन को विड्रॉ करना चाह रहे हो। तो उसके बाद जो एसजी हैं उनको पूछा जज साहब ने, भाई आपका क्या स्टैंड है? वो सरकारी वकील हैं। उन्होंने कहा कि माय लॉर्ड ये बदमाशी कर रहा है, ये ये अगर अभी विड्रॉ कर लेगा तो विड्रॉ करने से इसको एक मिल जाएगा बहाना और ये अभी तुरंत हाई कोर्ट मूव कर जाएगा कि ताकि किसी तरीके से ये जो कार्यक्रम चल रहा है उसमें विघ्न डाला जाए। आप बात समझिए कि किसी तरीके से विघ्न डाला जाए तो आप अभी सुप्रीम कोर्ट में ये कह लेगा कि भाई आप विड्रॉ कर ले रहे हैं। आप अगर विड्रॉ करने को अलाउ करते हैं तो इमीडिएटली फिर ये हाई कोर्ट में जाकर के फिर ये तांडव करेगा।
तो क्या आप हाई कोर्ट जाएंगे?
आप कहां से जाएंगे? जैसा आप समझ गए कि भाई इसका इंटेंशन ये नहीं है कि भाई प्रेसिडेंट को इज्जत देना है या संविधान को स्थापित करना है या कोई बहुत बड़ा ये हो रहा है, ये सारी चीजें तो हो नहीं रही, ये न्यूसेंस क्रिएट करना चाह रहा है। तो जज साहब ने कहा कि भाई आपकी बात सही है, द प्ली इज डिसमिस्ड, अब ये कहीं नहीं जा सकेंगे। तो क्या हुआ? विपक्ष को झटका लगा, विपक्ष की सारी दलीलें वो खत्म हो गई। जिस जो तमाम जो आर्गुमेंट दिए जा रहे थे वो बिल्कुल फेल हो गए। और सबसे बड़ी चीज कि ये जो प्रधानमंत्री मोदी ये जो कार्यक्रम कर रहे हैं, ये जो inauguration कर रहे हैं, अब इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का भी मोहर लग गया है। अब ये लीगल भी है, ये मॉरल भी है, ये डेमोक्रेटिक भी है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल भी है। तो अब कितनी बार इस विपक्ष को जो विचारधारा विहीन हो चुका है, वैचारिक स्तर पर यह दरिद्र हो चुका है, ये कब तक अपनी ये इज्जत जो है उसकी ऐसी की तैसी करवाएंगे। तो
जी, हालांकि आज सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम टिप्पणी ये भी की कि हमें पता है कि आप लोग ऐसी याचिकाएं क्यों लेकर आते हैं, यानी कि अब सुप्रीम कोर्ट भी समझ चुका है कि विपक्ष इस तरह की याचिकाएं क्यों जबरदस्ती दाखिल करवाता है।
देखिए, सबको मालूम है, मैं बार-बार कह रहा हूं कि ये आम आदमी पार्टी हो या कांग्रेस हो, उसके तमाम चट्टे बट्टे और उसके दलाल पत्रकारों का जो पूरा माने पूरा एक गैंग जो ऑपरेट करता है, इन लोगों के साथ दिक्कत क्या है? ये एन केन प्रकारेन ये प्रधानमंत्री मोदी के हर चीज को, मैं तो सुन रहा था कि कोई एक विपक्ष का लीडर वो कह रहा है कि अभी इनॉग्रेट करना है कर लो, जितना नाम लिखवाना लिखवा लो, जिस दिन हमारी सरकार आएगी हम मोदी का नाम हर जगह से हटा दे, हटा देंगे। भाई ऐसे ही हटा दोगे? तुम्हारी बपौती है। इस तरह की बातें आप करने का दुस्साहस कैसे करते हो? इसका मतलब है कि आपको जनता के ऊपर जरा सा भी विश्वास नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी कोई बैकडोर से प्रधानमंत्री नहीं चुने गए हैं, कोई अलायंस, कोई सेटिंग प्लॉटिंग पर्दा के पीछे जो लेन देन करके हिंदुस्तान में जिस तरह से प्रधानमंत्री बनाए गए हैं साजिशों के तहत, वो प्रधानमंत्री मोदी उस तरह से प्रधानमंत्री नहीं बने हैं। दो दो बार डंके की चोट पे जनता उनको वहां बिठाती है। अगर आप इस तरह से चीजों को विरोध करते हैं बिना सिर पैर के, इसका मतलब साफ है कि आप जनता के फैसले को आप चैलेंज कर रहे हो।
जी, पहले तो उद्घाटन को लेकर ये कह रहे थे कि नहीं राष्ट्रपति से कराया जाए, अब जब से सेंगोल के बारे में अमित शाह ने जानकारी दी है, अब विपक्ष इसको लेकर भी सवाल खड़े कर रहा है।
भाई देखिए, ये विपक्ष इतना वैचारिक दरिद्रता से जूझ रहा है कि जिसको शेर के दांत के साइज से दिक्कत है, शेर का मुंह कितना खुला हुआ है उससे दिक्कत हो जाता है। अब ये नया मसला इन लोगों ने उठाया, सुप्रीम कोर्ट से लात पड़ा तो अब ये जो है सेंगोल का मसला उठा रहे हैं। ये जयराम रमेश, ये चाइनीज लोगों के लिए पैसा चंदा इकट्ठा करने वाले कैम्ब्रिज के अंदर जब हिंदुस्तान पे हमला हुआ था, उनके सैनिकों को कपड़ा मिल जाए और जूता मिल जाए उसके लिए पैसा इकट्ठा करने वाले लोग, ये वामपंथी जो अब अपने खाल को बदल के कांग्रेसी बन गए हैं, ये कह रहे हैं कि ये जो सेंगोल जो है, ये जो राजदंड जो है वो बोगस है। भाई बोगस कैसे है ये बताओ। तो बोले भाई इसका कोई तस्वीर नहीं है, सारे कांग्रेसी आ गए। क्यों? क्योंकि इनकी चोरी पकड़ी गई। सेंगोल बाकायदा एक ट्रांसफर ऑफ पावर का एक बड़ा ही अहम हिस्सा था। और ये बता दो कि ये जवाहरलाल नेहरू के घर में क्या कर रहा था? यह आनंद भवन इलाहाबाद में फर्स्ट फ्लोर पे इसको रखा गया था, तो वहां पे किस तरह के सुनहरी छड़ी, नेहरू जी की सुनहरी छड़ी, आ? ये छड़ी था। ये क्या पैदल नहीं चल पाते थे जवाहरलाल नेहरू? उनको छड़ी की जरूरत पड़ती है। और वॉकिंग स्टिक भी होगा वो पांच फीट का होगा।
पब्लिक को आपने बेवकूफ समझ रखा है कि आप वो इसलिए छुपाया गया क्योंकि उसके ऊपर नंदी जी विराजमान हैं। ये भगवान शिव से जुड़ा हुआ एक प्रतीक चिन्ह था, उसे आपने नेहरू जी की सुनहरी छड़ी, मतलब शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। क्या आप लोगों ने हिंदुत्व के तमाम प्रतीक चिन्हों के ऊपर जिस तरह का कलंकित करने का काम किया है, और अब आपके पास ये मुंह है ये कहने का कि ये जो है वो कोई सब बोगस है। दुनिया में सब कुछ बोगस है। आपका, आपकी राजनीति बोगस हो गई है, आपका अध्यक्ष बोगस है, आपकी पार्टी बोगस है, आपकी विचारधारा बोगस है। ये दरिद्रता की एकदम पूरी निशानी है। अभी कर्नाटक में क्या हो रहा है आज खबर करेंगे हम लोग कि जिस हिसाब से वहां पे लोग सड़क पे आ गए हैं, भाई पांच जो तुमने झूठ बोल के लोगों को वोट लिया अब उसको पूरा करो। तो खैर ये बोगस लोगों की जमात है। मैं तो शुरू से कह रहा हूं ये बीजेपी वाले भी ये जरूरत से ज्यादा ही जो है ना बेवकूफी करते हैं। भाई एक बार इन लोगों ने कह दिया भाई बहिष्कार करेंगे, ये बार बार बीजेपी के लोग आकर के कह रहे हैं कि नहीं हम तो अभी भी रिक्वेस्ट करेंगे, आ जाओ आ जाओ। भाई ये कंटक लोग हैं, इनको बाहर ही रखिए।
लेकिन अब विपक्ष आगे क्या करेगा? बयानबाजी तो चल रही है, सुप्रीम कोर्ट से भी झटका लग गया है, अब 28 तारीख भी करीब है, अब आगे क्या है?
हाथी चले बाजार, बाकी लोग भौंके हजार, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। देश जो है वो इंतजार कर रहा है 28 तारीख के सवेरे साढ़े सात बजे जब वेद के उच्चारण से, मंत्रों के उच्चारण से ये नई संसद गूंजेगी और पूरा देश उसके साथ जश्न मनाएगा। जिसको आंसू बहाना है अपने ड्राइंग रूम में टीवी देखते देखते अपना वो आंसू बहाएं।
धन्यवाद जानकारी के लिए। तो सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई थी। याचिकाकर्ता की मांग थी कि इस नए संसद भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री के हाथों नहीं बल्कि राष्ट्रपति के हाथों से होना चाहिए, जिसको लेकर आज सुप्रीम कोर्ट में अहम सुनवाई हुई और सुप्रीम कोर्ट ने पांच मिनट के अंदर ही इस याचिका को फौरन खारिज कर दिया। साथ ही याचिकाकर्ता को जमकर फटकार भी लगाई है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन भोला के साथ मैं पूजा, कैपिटल टीवी।